हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, हरियाणा में झज्जर के अंदर कोर्ट के अंदर जो वैकेंसी निकली है, इकतीस पोस्टों पर ये आवेदन आमंत्रित किए गए हैं, उससे संबंधित आपको मैं जानकारी देने वाला हूं। Clerk, स्टेनोग्राफर, स्वीपर और लिफ्टमैन की ये वैकेंसी है। offline form है दोस्तों। और कैसे और कब तक आप आवेदन कर सकते हैं, कौन-कौन आवेदन कर सकता है, क्या इसका सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा, सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं, तो बने रहिएगा मेरे साथ। तो दोस्तों, ये है public notice office of the district and session जज Jhajjar की तरफ से जो पब्लिक नोटिस जारी किया गया है वो है। दोस्तों, वैसे तो ये वैकेंसी जो है वो निकाली गई थी फरवरी मार्च के अंदर, लेकिन अब इसको री एडवर्टाइज़ किया गया है, यानी कि इसकी डेट जो है वो कुछ दिनों के लिए बढ़ाई गई है, एक्सटेंड की गई है डेट। और जो लास्ट डेट है वो है दस December. और जितनी पोस्टों पर आवेदन मांगे गए हैं, किस किस पोस्ट के लिए आवेदन मांगे गए हैं, मैं आपको बता देता हूँ। फर्स्ट है Clerk. Clerk सत्रह पोस्टों के लिए Clerk के लिए आवेदन मांगे गए हैं। स्टेनोग्राफर ग्रेड थर्ड के लिए तीन पदों पर आवेदन आमंत्रित किए गए हैं और लिफ्टमैन के लिए दो पोस्टों के लिए आवेदन मांगे गए हैं। नंबर चार है स्वीपर्स, सत्रह पोस्टों के लिए आवेदन मांगे गए हैं स्वीपर के लिए। तो दोस्तों, जो जो कैंडिडेट्स पहले आवेदन कर चुके हैं, the candidates who have already submitted their application, जो कैंडिडेट्स अपने आवेदन पहले जमा करवा चुके हैं, जो एडवर्टाइजमेंट निकली थी अट्ठाईस फरवरी और दो मार्च को, जो आवेदन जमा करवा चुके हैं उनको दोबारा अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। कोई अगर कैंडिडेट जो है वो फ्रेश आवेदन करना चाहते हैं, नए आवेदन करना चाहते हैं, तो वो आवेदन कर सकते हैं। और जो आवेदन का जो लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। और बाकी जो ये वेबसाइट दे रखा है district dot eco dot G O V dot in slash Jhajjar, इस पर आप जाकर ऑनलाइन आवेदन ऑनलाइन सॉरी ऑफलाइन आवेदन का जो परफॉर्मा है वो आपको इस पर मिल जाएगा। वहाँ से आप डाउनलोड करके फिल करके उसको बाई पोस्ट भेज सकते हो। दोस्तों, जो मैं आपको आवेदन का जो लिंक डालने वाला हूँ डिस्क्रिप्शन में, उसको अगर आप, जब आप ओपन करोगे तो ये कुछ ऐसा दिखेगा। ओपन करोगे तो ये कुछ ऐसा दिखेगा और इसमें ये जो कॉलम दिखेंगे, रिक्रूटमेंट में जाके आप ये जो कॉलम दिखने वाले हैं, public notice for seventeen post of clerk and three post of stenographer, इसके सामने जो ये दिखाई दे रहा है पीडीएफ फाइल, इसको आप ओपन करोगे तो इसके अंदर जो परफॉर्मा है वो परफॉर्मा रहेगा Clerk और स्टेनोग्राफर की पोस्ट में आवेदन करने के लिए। और थर्ड में अगर आप आवेदन करना चाहते हो, यानी कि स्वीपर और लिफ्टमैन की वैकेंसी के लिए अगर आप आवेदन करना चाहते हो तो इस पर आप क्लिक करोगे तो परफॉर्मा ओपन हो जाएगा, उसको फिलअप करके आप बाई पोस्ट जो है वो सेंड कर सकते हो। डिटेल notification मैं आपको दिखाना चाहूँगा।
तो ये है दोस्तों डिटेल notification Clerk और स्टेनोग्राफर की। पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये जो है वो पे रहेगी, यानी कि सैलरी आपकी रहेगी। Seventeen post of clerk and three post of stenographer grade third, ad hoc basis पर है दोस्तों। और नेक्स्ट क्या है, Clerk की वैकेंसी जो डिटेल है मैं बता देता हूँ। जनरल की दस पोस्टें हैं, एससी तीन है, बीसीए दो है, बीसीबी एक है और जनरल कैटेगरी एक्स सर्विसमैन की एक पोस्ट है। जनरल फॉर स्टेनोग्राफर के लिए जनरल कैटेगरी के लिए तीन आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। अगर आप आवेदन कर रहे हैं तो आपकी उम्र जो है वो मिनिमम जो वो अठारह साल होनी चाहिए एक एक दो हज़ार बीस के अकॉर्डिंग। और क्वालिफिकेशन की अगर हम बात करें तो Clerk के लिए क्या क्वालिफिकेशन है कि कैंडिडेट को ग्रेजुएट होना चाहिए, ग्रेजुएशन आपकी कंप्लीट होनी चाहिए अगर आप Clerk के लिए आवेदन कर रहे हैं तो। इसमें साफ साफ लिखा है, no candidate shall be eligible to apply for the post of clerk unless he hold a degree of bachelor of arts और बैचलर ऑफ साइंस और इक्विवेलेंट। यानी कि अगर आपके पास यानी ग्रेजुएशन की डिग्री नहीं है, बीए या बीएससी या फिर जो भी ग्रेजुएशन के अंदर डिग्री आती है वो नहीं है तो आप आवेदन नहीं कर सकते। और Clerk के लिए पोस्ट के लिए आपको ऑनलाइन जो सॉरी जो टेस्ट है वो देना होगा, रिटन टेस्ट। वो रिटन टेस्ट का पैटर्न क्या रहने वाला है, रिटन टेस्ट का पैटर्न रहेगा इंग्लिश कंपोजिशन रहेगा फिफ्टी मार्क्स का, थर्टी थ्री परसेंट नंबर आपको लेने कंपलसरी है क्वालिफाई क्वालिफाई होने के लिए। सेकंड जनरल नॉलेज के फिफ्टी क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, थर्टी थ्री परसेंट जो मार्क्स है वो आपको क्वालिफाइड करने के लिए, टेस्ट को क्वालिफाई करने के लिए ज़रूरी है। और नेक्स्ट स्टेनोग्राफर की अगर हम बात करें तो स्टेनोग्राफर के लिए भी जो क्वालिफिकेशन इन्होंने रखी है वो ग्रेजुएशन रखी है दोस्तों, बैचलर ऑफ आर्ट या बैचलर ऑफ साइंस या फिर बी टेक बी सी ए जो भी है, जो बी ग्रेजुएशन की डिग्री होता है वो आपके पास होना ज़रूरी है। और क्या होना चाहिए, आपका जो टाइपिंग टेस्ट होगा वो होगा अस्सी वर्ड पर मिनट होना चाहिए आपके पास इंग्लिश में short hand and twenty word per minute in transcription of the same on computer. और लास्ट डेट क्या रहने वाली है, लास्ट डेट मैंने आपको बताया था दोस्तों बीस मार्च दो हज़ार बीस थी शाम पाँच बजे तक लेनी, लेकिन इसको बढ़ाकर जो है वो दस दिसंबर कर दिया गया है। दस दिसंबर, दस दिसंबर दो हज़ार बीस इसे कर दिया गया है। दस दिसंबर तक शाम पाँच बजे तक आपके आवेदन जो है वो इस ऑफिस में पहुंच जानी चाहिए। ऑफिस का एड्रेस रहेगा the district and session जज, district and session court, Gurugram road, Jhajjar. तो दोस्तों अब मैं आपको बता देना चाहूँगा स्वीपर और लिफ्टमैन की जो वैकेंसी है उसकी डिटेल मैं आपको बताना चाहूँगा।
तो दोस्तों अब हम देख लेते हैं लिफ्टमैन और स्वीपर की पोस्ट के लिए। दस पोस्टों के लिए आवेदन आमंत्रित किए गए हैं स्वीपर के लिए और एक पोस्ट के लिए लिफ्टमैन के लिए आवेदन मांगे गए हैं। सॉरी, दो पोस्टें हैं यहाँ पर। स्वीपर क्या होना चाहिए? मिनिमम एज होनी चाहिए एटीन, अठारह साल मिनिमम एज होनी चाहिए। क्वालिफिकेशन की, क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस की अगर हम बात करें तो candidate should have experience of duties required to be performed and should be capable of signing in Hindi और गुरुमुखी। यानी कि यहाँ पर कोई भी क्वालिफिकेशन की डिमांड यानी कि मांग नहीं की गई है। आपके पास एक्सपीरियंस अगर है, जो भी आपको ड्यूटी दी जाएगी, स्वीपर की जो जो ड्यूटी होती है आपको पता है, वो आपकी ड्यूटी जो है वो आपको उस ड्यूटी का एक्सपीरियंस होना चाहिए आपके पास और साइन करने आने चाहिए आपको हिंदी और गुरुमुखी में। लिफ्टमैन की अगर हम बात करें तो क्वालिफिकेशन लिफ्टमैन के लिए मांगी गई है मैट्रिक, यानी कि दसवीं कक्षा मांगी गई है विद हिंदी और Sanskrit, be train to operate the lift. अठारह से बयालीस साल आपकी उम्र होनी चाहिए। और लास्ट डेट मैंने आपको बता दिया दस दिसंबर इसकी लास्ट डेट है, दस दिसंबर दो हज़ार बीस। और ये है दोस्तों परफॉर्मा जो आपको फिल करके भेजना होगा और इसके साथ जो जो डॉक्यूमेंट लगेंगे वो आपको भेजने होंगे। और जो इंटरव्यू या फिर जो होगा रिटन टेस्ट होगा, इस पोस्ट के लिए कोई रिटन टेस्ट नहीं होने वाला। जो स्टेनोग्राफर और Clerk की जो पोस्टें हैं उनके लिए रिटन टेस्ट होगा, इसके लिए direct interview होगा। और जो इंटरव्यू या रिटन टेस्ट जो भी होगा उसका जो डिक्लेयर डिक्लेरेशन है, अनाउंसमेंट जो है वो वेबसाइट पर मिल जाएगा और वेबसाइट का जो लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। बाकी आपको इस चैनल पर अप टू डेट जो है अपडेट दी, दे दी जाएगी। तो चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। Thank you.